Hare Krishna, राधे राधे सभी ठाकुर भक्तों को मेरा प्रणाम। आज के इस video में मैं लड्डू गोपाल जी की ये पगड़ी बनाना दिखाऊंगा। पिछले video में जो हमने dress दिखाई थी दोस्तों, dress का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप चेक कर सकते हैं अगर आपने video नहीं देखी थी तो। तो इसके मैचिंग में जो है मैं ये पगड़ी बनाया हूँ, रेड blue और एंड जो है ग्रीन कलर का जो है इसके अंदर मैंने कॉम्बिनेशन लिया हुआ है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों मैंने बुकरम लिया है, साढ़े पाँच इंच लंबा और एक इंच चौड़ा मैंने बुकरम लिया हुआ है। आ, दो पट्टियाँ मैंने सेम की काटी हुई है, तो दोनों को मैं सबसे पहले तो एक के ऊपर एक रख के जो है जोड़ लूँगा ग्लू की हेल्प से। तो इसको हम सिंपली जोड़ लेते हैं। तो एक के दूसरे, एक के ऊपर एक को दूसरे की ओर रख के जो है हमें इसको चिपकाना है, थोड़ी देर के लिए जो है सूखने देना है। और जब ये सूख जाएगा तब हम इसको क्या कर लेंगे कि राउंड बना लेंगे इसका। आ, राउंड बना के ऐसी कोई भी चीज़ पे रख ले जिसके ऊपर कि आपके गोपाल जी की पगड़ी कंफर्टेबली बैठती हो, और उसके ऊपर जो है हम लोग ग्लू लगा देंगे। मैं यहाँ पे जो हूँ छः नंबर के गोपाल जी की ये पगड़ी बना रहा हूँ। आप आपके गोपाल जी के हिसाब से कोई भी ऐसी चीज़ लेके पगड़ी बना सकते हैं। अभी हमें यहाँ पे पगड़ी के बेसिक कट्स लगाने हैं दोस्तों। पीछे साइड में जो है मैं एकदम छोटा सा ऐसे कट लगा दूंगा। यहाँ पे मैं पीछे साइड में लगाया हूँ और आगे साइड में थोड़ा इससे बड़ा पर जो है हल्का सा ही कट लगाएंगे, ज़्यादा हम कट नहीं करेंगे। तो आगे साइड में थोड़ा सा और पीछे साइड में करने के बाद में यहाँ पे मैंने अस्तर लिया हुआ है। अस्तर को मैं इसके ऊपर रख रहा हूँ। आप चाहे तो सेम कलर का कपड़ा भी ले सकते हैं इसके, इसको चिपकाने के लिए, अदरवाइज़ आप कपड़ा स्किप भी करें तो भी चल सकता है। तो बट मुझे इसको कपड़ा चाहिए तो इसके ऊपर मैं अस्तर जो है लगा रहा हूँ। आप देख सकते हैं मैं अस्तर किस तरीके से लगा रहा हूँ। पहले तो मैंने इसको चिपकाया, फिर इसके अंदर जो आउट मतलब कि जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको भी मैं अंदर साइड में कट लगा के मोड़ दूंगा इस तरीके से। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरा अस्तर जो है चिपक के तैयार है और काफ़ी तो थोड़ी देर तक मैं इसको सूखने रखूँगा। तब तक के लिए जो है मैं स्ट्रिप्स बनाऊंगा दोस्तों। स्ट्रिप्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पे जो है दो कलर के कपड़े लिए हैं अपने dress के अकॉर्डिंग। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने दो इंच लंबाई चौड़ाई में ये कपड़े काटे हैं और लंबाई में दोनों मिला के एक मीटर तक के हैं। तो इसको मैं सिंपली इस तरीके से मोड़ के यहाँ पे सिलाई लगा दूंगा। तो यहाँ पे मेरी सिलाई बनने के बाद में दोस्तों आप इसको सीधा कर दे हल्का सा इस तरीके से रिफिल की सहायता से, जो कि हमारी स्ट्रिप्स बनेगी। पगड़ी के लिए दोस्तों ये स्ट्रिप्स काफ़ी काम आते हैं। आप इसकी जगह पे नेट का कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मैंने जो है सिल्क का कपड़ा इस्तेमाल किया है क्योंकि मेरे पास अवेलेबल था। अदरवाइज़ आप नेट का लेते हैं तो डबल कपड़ा ले लीजिएगा, सिल्क का सिंगल ले तो भी चलेगा। और इस तरीके से हम इसको आ, सीधा कर देंगे दोस्तों। आप खुद देख सकते हैं कितने धागे जो है हमारे अंदर चले गए हैं और काफ़ी फिनिशिंग के साथ में जो हमारी पट्टी बन के तैयार है। आप चाहे तो यहाँ पे लेस भी ले सकते हैं वेलवेट की इस दो कलर में, ठीक है। तो इसको मैं सिंपली जो है प्रेस कर रहा हूँ दोस्तों। आप चाहे तो डबल स्टिच भी इसके ऊपर ऊपर से कर सकते हैं। मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको प्रेस कर दिया दोनों को।
तो यहाँ पे आधा आधा मीटर की मेरी ये दोनों पट्टियाँ बन के तैयार है दोस्तों। अभी जो है मेरा जो ये मैंने सूखने के लिए बेस रखा था उसके ऊपर साइड में जो है मैं नॉर्मल कपड़ा लगा दूंगा हमारा अस्तर वाला इस तरीके से, और ग्लू गन की हेल्प से लगा रहा हूँ। आप चाहे तो फेवी बॉन्ड की मदद से भी इसको चिपका सकते हैं। आ, मैं इसको अभी कट कर रहा हूँ दोस्तों। एक्स्ट्रा जो है हमारा बचा है उसको हम सिंपली कट कर देंगे, इसको ज़्यादा फिनिशिंग वगैरह देने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जब कट हो जाए दोस्तों तो यहाँ पे हम जो हमारी स्ट्रिप्स हमने कट की थी उसमें से ऐसे छोटे छोटे टुकड़े हमने कट करके जो है इसके ऊपर लगाने हैं। ऊपर साइड में हमें इसको पूरा कवर कर देना है दोस्तों, ताकि ये जो है हमारा आ, कवर हो जाए। तो मैं रैंडमली दो कलर ले आया हूँ, मतलब कि पहले मैंने ग्रीन और दो blue, एक blue और एक ग्रीन लगाया है। अभी हम जो है ये पट्टी को पूरा इसके ऊपर लगाएंगे दोस्तों। शुरू से यहाँ से शुरू करेंगे, डबल ट्रिपल इस तरीके से जो है हमें इसको लगाते जाना है। तो सबसे पहले तो है मैं मेरी blue colour की स्ट्रिप्स ले रहा हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे ग्रीन लगाया था तो ग्रीन के साइड से मैं ऐसे blue लगा रहा हूँ। और blue की स्ट्रिप मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से रख के और इसको नीचे इस तरीके से लेते हुए मैं पीछे साइड में लेके जाऊँगा और पीछे साइड में जो हमारा कट था वहाँ पे मैं इसको चिपकाऊंगा और यहाँ पे कट कर दूंगा। तो blue का काम हमारा एक हो गया। तो यहीं पे हम ग्रीन से स्टार्ट करेंगे। उसी के ऊपर से मैंने ग्रीन रखा है और जो हमने ऊपर से स्टार्ट किया था उसके नीचे साइड से, मतलब कि इस तरीके से मुझे नीचे लेते हुए, तो ये सेकंड वाली जो है आ, हमने जो लगाई थी blue उसके नीचे से आएगी यहाँ से। तो यहाँ से हम इसको इसे चिपका देंगे और हम जो है आगे चल के जो है इसके सीधा मतलब कि स्ट्रेट में चिपकाएंगे, मतलब कि हमारा blue भी दिख जाए। और इसको मैं सिंपली कट कर रहा हूँ दोस्तों और इस तरीके से जो है मैं इसको चिपका रहा हूँ। अभी मेरा जो है दूसरा कलर जो blue colour है मैं उसी से स्टार्ट करूँगा, क्योंकि मुझे ये कलर दो कलर में बनाना है दोस्तों, तो ये थोड़ा आपको देखने में भी इजी जा रहा होगा। तो इस तरीके से यहाँ पे मैं रख के यहाँ पे नीचे साइड से लेके जहाँ पे भी मेरा खुला है वहाँ पे इसको मैं कवर कर दूंगा इस तरीके से, आप देख सकते हैं। और मैं अभी इसको चिपकाना स्टार्ट कर रहा हूँ। पूरा यहाँ से जो है मैं चिपकाते हुए इसको इस तरीके से मैं थोड़ा सा यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा चिपक के चिपका रहा हूँ। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी जगह छोड़ी है क्योंकि मुझे और एक कलर जो है इसके अंदर ऐड करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको कर दिया और अभी मैं इसको कट कर दूंगा। सेम अभी यहाँ पे ग्रीन कलर से स्टार्ट करते हैं दोस्तों, और ग्रीन कलर से स्टार्ट करके जो है यहाँ से नीचे से हम ले लेते हैं, नीचे से लेके इसको हम ऊपर की एक पट्टी बना देंगे। मेन हमारा जो है ये पट्टी बनेगी। तो इसको भी हम ऊपर साइड में लेके इस तरीके से हम पीछे साइड लेके इसको चिपका देंगे, तो हमारा ये बेस जो है काफ़ी अच्छी तरीके से बनके तैयार होगा।
आप देख सकते हैं दोस्तों ये मेरा बेस किस तरीके से बना है, दो कलर में काफ़ी सुंदर लग रहा है दोस्तों। अभी आप आपकी इसकी डेकोरेशन जो है आपके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। ये बेस बनाने का प्रोसेस जो है था काफ़ी इंपॉर्टेंट था, तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों अभी हम इसका डेकोरेशन करेंगे। मैं काफ़ी सिंपल डेकोरेशन कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं नेट से कलंगी बनाऊंगा दोस्तों। यहाँ पे चार इंच लंबाई में मैंने चौड़ाई में ये कपड़ा कट किया है, लंबाई में आप अंदाजे से ले सकते हैं। इसको मैं सिंपली सुई धागे की मदद से जो है कलगी बना लूँगा इसके। आ, तो इस तरीके से जिगजैग करते हुए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसको सुई धागे के अंदर पिरो देंगे और इसको काफ़ी अच्छे से जो है डबल ट्रिपल जो है साइड साइड से इसको सिल देंगे ताकि जो है ये हमारी कलगी जो है नीटली बने, काफ़ी अच्छी बन के तैयार हो। और इसको जो है हम एक बार स्टिच करके धागा तोड़ देंगे। तो आप देख सकते हैं मेरी कलगी बन के तैयार है। ऊपर साइड में थोड़ा सा कट कर रहा हूँ ताकि अच्छी फिनिशिंग आए। यहाँ पे मैंने दो कलंगियाँ बनाई हैं दोस्तों और दोनों को जो है मैं इस तरीके से जोड़ रहा हूँ। दो कलर थे इस वजह से मैंने दोनों नेट में बनाई है। तो दोनों को इस तरीके से जोड़ने के बाद मेरी ये एक कलगी जो है बन के तैयार होगी। कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं इसका लुक। और मैं अभी वायर ले रहा हूँ दोस्तों, नॉर्मल वायर आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने एल्यूमिनियम लिया है। तो अभी मैं इसको एक साइड को जो है मोड़ के जो है इसको चिपका दूंगा, चिपकाऊंगा मतलब कि दोस्तों इसको सील कर दूंगा। और इसके अंदर कुछ मोती मैंने भरे हैं। मोती भर के दूसरा साइड में उसी तरीके से मैं यहाँ पे पैक कर दूंगा, मतलब कि मोती हमारे ना निकले। और इस तरीके से करने के बाद में इसको मैं इजीली जो है घुमा दूंगा दोस्तों। आसानी से हमें इसको गोल घुमाना है। इस तरीके से जो हमें इसका राउंड बनाना है, जैसे मच्छर कॉइल होती है उस तरीके से हमें इसको करना है। और ये हमारा कुछ इस तरीके से जो है बन जाएगा। ये हमारा कलंगी का ही एक पार्ट बनेगा दोस्तों। तो यहाँ पे एक बना लिया, मुझे ऐसे दो बनाने हैं। तो एक मैंने वायर के अंदर मोती पिरो लिया है, इस हिसाब से लिए है। अब मैं ऊपर साइड में जो है इसके एक लटकन वाला मोती है दोस्तों मेरे पास में, वो डाल दूंगा। आप आपके पास में जो अवेलेबल हो चीज़ वो डाल सकते हैं। नॉर्मल मोती भी आप इसके अंदर लगा सकते हैं। इस तरीके से मैं इसको लगा के यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ये इस तरीके से आएगा। और ऐसा मैं और एक बना लूँगा, ठीक है। तो ये मैंने और एक बना लिया। तो ऐसे मेरे तीन बन गए दोस्तों। और तीनों को जो है मैं इसको साथ में चिपका दूंगा पगड़ी के ऊपर। तो पगड़ी के ऊपर हम जो है हमारे डेकोरेशन के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे मैं डेकोरेशन करना स्टार्ट कर रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पे मैं सिंपली ऊपर साइड में मेरी कलंगी चिपकाऊंगा। कुछ इस तरीके से जो है मैं मेरी कलंगी चिपका दूंगा।
कलंगी आपको एक साइड चिपकानी है और उसके ऊपर जो है हम एक एक करके जो है हमारी ये मोती वाली कलंगी चिपका देंगे। तो ये कुछ इस तरीके से लुक आएगा। दोस्तों यहाँ पे मैंने रेड कलर के फ्लावर्स लिए हैं ताकि क्योंकि मैंने जो है ड्रेस में रेड कलर यूज़ किया हुआ है, आप कोई दूसरा कलर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पांच फ्लावर्स इस तरीके से लगाए। ऊपर साइड में मैं थोड़ा सा ग्लू लगा के दोस्तों फ्लावर्स के ऊपर मैं छोटे-छोटे मोती चिपका रहा हूँ। और यहाँ पे जो है नीचे साइड में मैं पर्ल चेन चिपका रहा हूँ, मोती वाली चेन। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से जो है पर्ल चेन चिपका रहा हूँ। जो हमारे लेयर्स बने थे दोस्तों उसके साइड में मैं इसको पर्ल चेन को चिपका रहा हूँ। तो इस तरीके से मैंने ये साइड में पर्ल चेन चिपका दी। ऊपर साइड में मेरी मे, मेन आएगी तो मेन के ऊपर मैं यहाँ पे कुछ स्टोन्स लगा दिया हूँ दोस्तों। स्टोन्स वाला video मेरा रिकॉर्ड नहीं हुआ गलती से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कुंदन वाले स्टोन्स जो है यहाँ पे एक एक करके चिपकाए हैं। आप यहाँ पे कोई भी स्टोन्स चिपका सकते हैं। और यहाँ पे साइड से जो है मैं एकदम नॉर्मली एक और एक पर्ल चेन चिपका दूंगा ताकि इसका लुक जो है काफ़ी हेवी जो है बन के तैयार होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ये चिपक के तैयार है दोस्तों। अभी आप देख सकते हैं, मैं आप चाहे तो इसको यहीं पे स्किप कर सकते हैं। मुझे ये साइड थोड़ी जो है खुली खुली लग रही थी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो मैं इस वजह से जो है मुझे ये साइड में मैं कुछ लटकन वाले मोती लगा दूंगा। तो लटकन बनाने के लिए दोस्तों मैंने सुई धागा लिया है और उसके अंदर जो है नॉर्मल मोती, मुझे 11 मोती पिरोने हैं दोस्तों एक साथ। आप आपके पगड़ी के अकॉर्डिंग मोती पिरो सकते हैं। मैंने यहाँ पे 11 मोती लिए। फिर इसके बाद में मैं एक गोल्डन मोती लूँगा, एक रेड कलर का मोती लूँगा और फिर से एक गोल्डन कलर का मोती लेके जो है इसको मैं पिरो दूंगा धागे के अंदर। देखिए दोस्तों गोल्डन कलर के मोती को यहाँ पे पीछे साइड में खिसका लेते हैं और जो है रेड में से ही रिवर्स में हम फिर से यहाँ पे जो है धागे के अंदर पूरे मोती जो है चिप ये कर देंगे, जिससे कि हमारा नीचे वाला गोल्डन मोती जो है लॉक बन जाएगा। और हमें जो है कुछ इस तरीके से और बना लेने हैं दोस्तों। और इसको बना के जो है मेरे पास से पहले बने वाले थे तो यही मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसको ऊपर साइड में आप चाहे तो चिपका दीजिए या फिर नॉट बांध दीजिए कुछ इस तरीके से। अभी मैं क्या करूँगा दोस्तों, इसको जो है एक्स्ट्रा थ्रेड जो है मैं मेरा कट कर दूंगा और इसको जो है पगड़ी के ऊपर साइड में जो है इजीली चिपका दूंगा। अभी मैंने यहाँ पे दोस्तों लॉक वाले स्टोन लिए हैं इस तरीके से और उसका जो है चार स्टोन्स इकट्ठा करके एक पैच बनाया है। आप यहाँ पे कोई भी मार्केट वाला पैच भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं इस पैच को जो है ऊपर साइड में हल्के से ऊपर साइड में यहाँ पे चिपका दूंगा क्योंकि मुझे यहाँ पे खुला खुला लग रहा था। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप मेरी पगड़ी पूरी बनके तैयार हुई है दोस्तों।
यहाँ पे जो है ये कुछ स्ट्रिंग्स थे तो अंदर आ रहे थे, मैं इसको ऊपर साइड में उठा दूंगा और आप देख सकते हैं मेरी पगड़ी कंप्लीट लुक में ऐसी दिख रही है। काफ़ी सुंदर जो है मेरी पगड़ी बन के तैयार हुई है और मुझे जो है काफ़ी पसंद आई है। आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching. Hare Krishna, Radhe Radhe.